नमस्कार। कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक गुजरात में कुल तीन सौ तिरसठ यानी 363 पॉजिटिव केसेस कोरोना के आए हैं और इसी अरसे में 11 ऐसे लोगों की मृत्यु हुई है जिनके मृत्यु के लिए कोविड का संक्रमण प्राथमिक कारण किया जा, कहा जा सकता है। 18 ऐसे लोगों का भी दुखद अवसान हुआ है कि जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और कोविड का संक्रमण होने के वजह से भी एक सेकेंडरी कॉज ऑफ डेथ कह सकते हैं, उनकी मृत्यु हुई है। आज खास तीन सौ बानवे जितने लोग, 392 जितने लोग डिस्चार्ज हो गए हैं अपनी इलाज और चिकित्सा पूर्ण करके। तो आज जितने लोग डिस्चार्ज हुए हैं वो आज के पॉजिटिव केसेस से कई ज़्यादा संख्या में हैं। और इसके साथ हमारे गुजरात भर में जो रिकवरी रेट है 44.3 यानी कि चौवालीस पॉइंट तीन प्रतिशत होता है। और इसके साथ कुल हमारे जो डिस्चार्ज हुए हैं आज तक वो संख्या बढ़ के 5880 तक चली जाती है। और अभी तक के जो पॉजिटिव हमारे पेशेंट्स हैं ये हैं तेरह हज़ार दो सौ तिहत्तर, thirteen thousand two seventy three total positive हमारे जो पेशेंट्स हैं। और अभी जो एक्टिव पेशेंट्स हैं यानी कि जो अभी चिकित्सा ले रहे हैं हॉस्पिटल में या आइसोलेशन वार्ड्स में हैं या फिर घर होम आइसोलेशन में भी हैं, ये संख्या 6528 की है। वेंटिलेटर पर तिरसठ जितने लोग हैं जो क्रिटिकल हैं। और पिछले 24 घंटे यानी कि आज शाम के 5 बजे तक कुल हमने 6410 R T P C R tests किए हैं। और इसको जोड़ते हुए अभी तक के कुल हमारे जो टेस्ट्स हैं एक लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ बासठ, one lakh seventy two thousand five sixty two tests होते हैं। आज दो बहुत ही हमें प्रेरणा दे ऐसे सक्सेस स्टोरीज़ हैं, साफल्य गाथा जिसे हम कहते हैं। एक हैं पैंसठ वर्ष के जसवंत सिंह भाई परिहार जो अहमदाबाद के वस्त्राल में रहते हैं। 8 मई के दिन उन्होंने आ, उनको सर में दर्द होने लगा, एलजी हॉस्पिटल गए थे, बिल्कुल ये असह्य था, अस, उनसे सहा नहीं जाता था। तब उन्होंने अपनी याददाश्त भी गुमा दी थी और जब डॉक्टर्स ने उनका सीटी स्कैन किया तो कहा कि इसका डायग्नोसिस करके इनको ब्रेन हैमरेज हुई थी। यही नहीं बल्कि जब टेस्ट किया गया तो पता चला कि ये कोविड 2019 के भी पॉजिटिव थे और तुरंत इनको सिविल हॉस्पिटल अहमदाबाद में रेफ़र किया गया 9 मई के रोज़। वहाँ पर जब वो एडमिट हुए थे तो उनकी उनके निकट के, उनके परिवार के सभ्य सबने अपनी पूरी आशाएं काफ़ी बिल्कुल वो हताशा उनके चारों ओर फैलने लगा। लेकिन वहाँ के जो डॉक्टर्स थे उन सब ने उनको आश्वासन दिलाया और कहा कि आप बिल्कुल इस परिस्थिति में भी सर्जरी ज़रूर करें। और उनकी जो कंडीशन थी उन्हें GCRI में भी शिफ्ट किया गया। उनकी कंडीशन थोड़ी और गंभीर होते हुए उनको रात के एक बजे से सवेरे तीन बजे तक बिल्कुल पूरी हमारे कोरोना वॉरियर्स जो हैं, डॉक्टर्स, सर्जन्स, पैरामेडिक्स, पूरी टीम ने बहुत अथाक मेहनत करके सर्जरी की। सर्जरी बिल्कुल सक्सेसफुल थी और उनको फिर से D nine isolation ward civil hospital में शिफ्ट किया गया। उसके बाद फिर उनकी याददाश्त भी वापस आ गई और ये सब इसका फिर से याद करते हुए इन इस परिस्थिति को उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल मेरे साथ दो एक के बाद एक उत्तरोत्तर बिल्कुल कठिन जटिल समस्याएं, एक तो ब्रेन हैमरेज और साथ में कोविड, और उन्होंने लेकिन कहा मैं ज़ीरो से अब बिल्कुल हीरो हो गया हूँ। और इतनी अच्छी उनकी देखरेख वहाँ के डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सेज और पूरी टीम ने की। उनको बहुत अपना एक कृतज्ञता और thanks कहते हुए उन्होंने खास कहा कि जब इन्होंने पूरी इनके फैमिली मेम्बर्स सबने आशा सब घुमा दिया था, तब डॉक्टर्स ने इन्हें काफ़ी प्रोत्साहन दिया, आश्वासन भी दिया। और ख़ास वहाँ के जो neuro surgery department civil hospital Ahmedabad के doctor S J Solanki, doctor Jayant, doctor Milap, उन सबको उन्होंने खास एक thank you कहा है, धन्यवाद कहा है। और उन्होंने हमारे GCRI Gujarat cancer research institute के डायरेक्टर डॉक्टर शशांक पंड्या और डॉक्टर नदीम को भी खास उन्होंने thanks कहा है। ये भी कहा है मैं पूरे जीवन में भगवान को साक्षात देखा तो नहीं है, पर यही डॉक्टर्स, यही हमारे जो हीरोज़ हैं, ये मेरे लिए भगवान के समान हैं। आइए इनके वीडियो को देखते हैं।
मेरा नाम भदौरिया गजेंद्र सिंह है और ये मेरे ससुर जी हैं। तो इनके सर में कुछ दिनों पहले दर्द था जो इन्हें पता नहीं चला और हम इनको लेके एलजी हॉस्पिटल गए थे और एलजी हॉस्पिटल जाने के बाद बाद में पता चला वहाँ पे इनको दो दिन बाद के इनको ब्रेन हेमरेज है और वो ब्रेन हेमरेज का इनका सीटी स्कैन किया गया। सीटी स्कैन में ब्रेन हेमरेज पता चला और ब्रेन हेमरेज का इनका इलाज चालू हुआ और उसके दो दिन बाद इन्हें कोरोना पॉजिटिव बताया गया और इन्हें सिविल भेज दिया गया। फिर इन्हें सिविल भेजा। सिविल भेजने के बाद जब सिविल में हम आए तो हमें इन्हें 1200 बेड में रखा गया। 1200 बेड से इनको जीसीआरआई में डाला गया, आईसीयू में। बोले इन्हें जीसीआरआई आईसीयू में डालो। और उसके बाद दो दिन बाद फिर वहाँ उनका वहाँ इलाज चला। उनका इलाज चलने के बाद उनकी रिपोर्टें सारी इकट्ठी की गई। फिर बाद में एक डॉक्टर ने हमको बताया कि भाई इनका कोरोना का रिपोर्ट पॉजिटिव भी आया था और दूसरी बात यह है कि इनको ब्रेन हेमरेज है, तो इनका इमीडिएटली ऑपरेशन करना पड़ेगा। फिर ऑपरेशन के लिए उन्होंने हमें रात को 11 बजे डॉक्टर साहब ने कॉल किया, बोले आप हॉस्पिटल आ जाइए। और हम हॉस्पिटल आए उसके बाद हॉस्पिटल आने के बाद डॉक्टर ने एक बजे इनको नाइट में एक बजे करीबन ये ब्रेन हेमरेज के ऑपरेशन के लिए अंदर ले गए इन्हें और तीन सवा तीन बजे इन्हें ऑपरेशन करके बाहर कर दिया गया। ऑपरेशन सक्सेसफुल था और अभी इन्हें इनको जिस वार्ड में रखा गया है, अभी मैं उसी वार्ड से बोल रहा हूँ। अभी इनकी तबीयत पूरी तरह संपूर्ण और स्वस्थ है, इन्हें कोई दिक्कत नहीं है और ये अपनी रीत से खुद ही आराम से रहना चाहते हैं और व्यवस्थित घूम फिर लेते हैं, जिससे इनको सिविल वालों का आभार व्यक्त कर रहे हैं ये और ये डॉक्टरों का भी आभार व्यक्त कर रहे हैं और ये एक मैसेज दे रहे हैं डॉक्टर को, ये बोल रहे हैं कि भाई डॉक्टर साहब भगवान है और ये आप इनकी आवाज़ से ही सुन लीजिए।
अब हम ज़ीरो से हीरो बन के जा रहे हैं।
हाँ बताओ बताओ।
हैं? ज़ीरो से ज़ीरो से हीरो बन के जा रहे हैं आज।
हाँ और इन्होंने एक और मैसेज दिया है जो मुझे बताया, बोले डॉक्टर भगवान है। मैंने कभी डॉक्टर को तो ठीक है, बाकी भगवान को कभी देखा नहीं था, मगर डॉक्टर के रूप में भगवान को ज़रूर देख लिया है।
देखा नहीं।
ये इन्होंने मैसेज दिया है, पर ये अभी थोड़े इमोशनल हो गए, ये बोल नहीं पा रहे, जिससे मुझे कहना पड़ा। बाकी सभी डॉक्टरों का आभार और सिविल के सभी डॉक्टरों का, नर्स का और ऑल सिविल स्टाफ का आभार। नमस्कार।
और एक अभी एक और बहुत अच्छी एक साफल्य गाथा हम सूरत में जो हुई है उसके बारे में कहेंगे। सबसे पहले ये बात है कि सूरत में अभी तक ग्यारह सौ छियासी जो हमारे पेशेंट्स हैं उनका इलाज हुआ है और उसमें से 802 जितने लोग इलाज परिपूर्ण करके डिस्चार्ज करके वापस घर चले गए हैं और इसके, इसकी वजह से हमारी जो रिकवरी रेट सूरत शहर के लिए और सूरत के हॉस्पिटल्स के लिए है 67.6 परसेंट, यानी कि सड़सठ पॉइंट छः प्रतिशत है, जो भारत के एक एवरेज के से कहीं ज़्यादा ऊपर भी है और ये एक अच्छी बात है। वैसे ही एक सिविल हॉस्पिटल में एक सत्रह वर्ष के एक दिव्यांग श्री मेहुल धर्मिल जैन, जिन्होंने कोरोना की इस लड़ाई में बहुत ही हिम्मत के साथ इन्होंने वहाँ लड़ी भी है और सफलता प्राप्त हुई है उन्हें, और इनके साथ सहकार के लिए, इनके जो इलाज के लिए, चिकित्सा के लिए हमारी पूरी टीम, इसमें डॉक्टर्स, पैरामेडिकल्स और वहाँ के हॉस्पिटल के सभी स्टाफ, एडमिनिस्ट्रेटर्स, सब ने बहुत ही अच्छी अच्छी तरह से काम की है। लेकिन मेहुल ने हम सबको एक उदाहरण दिया है, हम सबको करके बताया है कि अगर एक बार कोई संकल्प कर लेता है, ठान लेता है, तो ऐसी परिस्थिति अगर भले वो दिव्यांग क्यों न थे, भले कोई दूसरी प्रतिकूलता क्यों न हो, वो ज़रूर कोविड के सामने उस लड़ाई में जीत सकते हैं। तो इससे इनका जो रवैया है देख के हम सबको, जितने भी कोरोना वॉरियर्स हैं, सबको भी एक अनोखा प्रकार का एक उनको एक प्रेरणा मिलती है और एक आनंद भी मिलता है कि इस तरह से ये जीत सके। नमस्कार।